एंड येट अगेन और फिर से सुनने को आया that he was a printer कि वो छापने वाले बन गए थे। क्या छापने वाले? अखबार छापने वाले, क्योंकि सोलहवीं सदी में अखबार मोस्टली छापा करते थे। We do know we do know हम इनमें से कोई बात भी उनके बारे में यकीन से नहीं कह सकते कि वो क्या बने थे स्कूल छोड़ने के बाद, मगर हम ये जानते हैं we do know हम ये जानते हैं हाउ एवर ताहम that he married Anne Hathaway Anne Hathaway कि उन्होंने एनी हैथवे से शादी कर ली थी। The daughter of a small farmer एक छोटे से किसान की बेटी से उन्होंने शादी कर ली। Who lived in a parish of Stratford जो कि स्ट्राटफोर्ड के पादरियों के इलाके में रहती थी। पैरिश पादरियों के इलाके को कहा जाता है। सोलहवीं सदी में उस वक्त ये भी बहुत चलता था कि हर इलाके में मुख्तलिफ़ किस्म के लोग और मुख्तलिफ़ मज़हब के लोग रहते थे। तो उस वक्त जो चर्च वाले लोग थे तो उनको पैरिश उस इलाके को कहा जाता था, पादरियों का इलाका। तो एनी हैथवे वहाँ पे रहती थी। एनी हैथवे क्वेंट थैच्ड, इस वर्ड को पढ़ेंगे थैच्ड। थैच्ड का मतलब छप्पर, लेकिन रूफ, वो रूफ जो कि पौधों से या घास फूस से बनी हुई हो। Thatched house and flowery garden are still to be seen there. वो कहते हैं एनी हैथवेज का अजीबो गरीब छप्पर वाला घर और उसका फूलों से भरा हुआ बागीचा आज तक भी देखा जा सकता है, क्योंकि वो वहीं पे मौजूद है। While he was still a young man, अब दोबारा विलियम शेक्सपियर की तरफ कहानी आ रही है। जबकि वो अभी तक एक नौजवान आदमी था, शेक्सपियर लेफ्ट हिज वाइफ, उन्होंने अपनी बीवी को छोड़ दिया, एंड फैमिली और अपने घर वालों को इन वारविकशायर, ज़िला वारविकशायर में, and went to London to try his fortune there, और लंदन की तरफ चले गए अपनी किस्मत को वहाँ पर आजमाने के लिए। किस तरह की किस्मत को आजमाने के लिए? क्योंकि शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर हमेशा जानते थे कि उनके अंदर एक टैलेंट है, एक स्किल है, जो एक छोटे से कस्बे में रह के वो पूरा नहीं कर सकते। वो अपने ख्वाहिशात को, अपने ड्रीम्स को वहाँ पे पूरा नहीं कर सकते, तो इसलिए उनको बड़ी जगह पर जाना था। तो तभी उन्होंने लंदन की तरफ जाने का फैसला किया अपनी किस्मत वहाँ पे आजमाने के लिए। तो नेक्स्ट पेज पे पढ़ते हैं।